नमस्कार आज मैं आपको कुछ खास बाते ऐसी बताना चाहूंगा आप अपना नया घर बनाने जा रहे हैं तो ये वीडियो आपके लिए है जब आप अपना नया घर बनाने जा रहे हैं आपका घर चाहिए किसी भी दिशा का है आपके घर की फेसिंग चाहिए कोई भी है जो तो आज मैं आपको तीन बाते बताने जा रहा हूँ, वो तीन बाते अपने घर में अपलाई कर लेते हैं, तो ये मन के चलिए, मेजर वास्तु दोश आपके घर में बिल्कुल भी नहीं बनेगा, पहला point, घर के south east में, अगनी कौन में, south center से south east के और, इस दिशा में आपको kitchen बनानी ही चाहिए, second point, south west में, आपको अपने यहां पर, store या bedroom, बनाना ही चाहिए, बैड़ूम कौन सा, master bedroom, तिसरा point, घर के north east corner में, east center से north तक, यानी जो हमारा north east का corner आता है, इस हिस्से में, क्या नहीं बनाना चाहिए, toilet नहीं बनानी चाहिए, kitchen नहीं बनानी चाहिए, stairs नहीं बनानी चाहिए, यहां पर store नहीं बनाना चाहिए, और यहां का floor level भी उंचा नहीं होना चाहिए यदि आप अपना घर बनाते समय इन तीन बातों का ध्यान रख लेते हैं तो मेरा अपना मानना है कि आपके घर का वास्तु दोश्ट काफिया तक सही हो जाएगा क्योंकि हर घर के अंदर जब घर बनाते हैं तो हर bedroom के साथ attached toilet bathroom बनाया जाता है और जब हर bedroom के साथ attached toilet bathroom बनाते हैं तो वो toilet bathroom कहीं न कहीं किसी न किसी गलत दिशा में यानि जो दिशा toilet की नहीं है वहाँ पर toilet बन ही जाता है लेकिन घर के अंदर kitchen एक बनाई जाती है वो kitchen आपको अपने घर के साथ जेंटर से साथ हिस्ट की और ही बनानी चाहिए master bedroom या store साथ वेस्ट में बनाना चाहिए और नौर्थ हिस्ट के बाग को हमेशे ही खुला खाली हलका और नीचा रखना चाहिए इन बातों का आप ध्यान रख लेते हैं तो मेरा अपना मानना है कि आपके घर का काफी हद तक वास्तुदोश दूर हो जाएगा आपके घर का काफियत तक का वास्तु दोश दूर हो जाएगा बाकी आप मेरी और भी वीडियो देख सकते हैं यदि आप अपना नया घर बनाने जा रहे हैं तो मैंने अपने यूटूब चैनल पर बहुत सारी वीडियो बनाई हुई है लग बसाड़े 500 प्लस वीडियो है आप मेरी वीडियो भी देख कर अपने घर को बना सकते हैं और आप हमारे यहां से अपने घर का मैप बनाना चाहते हैं तो आप अपने plot का size भेज़ कर हमारे यहां से वास्तु शास्तर के निसार अपने घर का map भी बनवा सकते हैं और आपने अपना map बनवाया हुआ है, layout बनवाया हुआ है तो वो layout आप हमारे पास भेज़ कर उसको check भी करवा सकते हैं और आप हमें अपने यहां site visit के लिए invite करना चाते हैं, तो site visit के लिए भी invite कर सकते हैं यह सबी से वह हमारी chargeable रहेगी, paid रहेगी आप अपना कीमती समय निकाल कर मेरी वीडियो देखते हैं, उसके लिए मैं आपका तयादित से धन्यवाद करता हूँ आपने मेरे चैनल को अब तक सब्सक्राइब नहीं किया, तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लिजेगा ताकि मेरे आने वाली जितनी भी नई वीडियो है, उनकी नोटिफिकेशन आपको समेश में पर मिलती रहे इसी तरह अगले प्रोग्राम में फिर एक ने वीशे पर चक्चा करेंगे, तब तक के लिए आपका दे दिल से धन्यवाद झाल